कोरोना का नया वैरियंट मिलने के बाद इसी लहर की आशंग का बढ़ती ही जा रही है। इसे देखते हुए मंदसौर कलेक्टर गौतम सिंग एक्शन मोड में हैं। कलेक्टर ने नगर के मारगों चौराहों और गाओं में जाकर लोगों को मास्क बाठे और मास्क लगाने के लिए प्रेरिद भी किया। वहीं वैक्शन के दूसरे डोस को लेकर भी जहां लोगों की भीड रहती हैं उन जगों पर भी वैक्सिनेशन सेंटर बनाए जा रहे हैं। जसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का वैक्सिनेशन किया जा सके। जब भी हम लोग गाओं में जा रहे हैं मैं हमारे सीओ या हमारे स्पी साब या हमारे जो दूसरे सीनियर ऑफिसर्स हैं। तो मानी मुख्यमंत्री जी के भी निर्देश हैं कि वो रोको टोको जैसा हो कि जैसे आप तीसरी लहर की संभावना चुकि निर्मित हो रही है। तो इस दिश्ट एकोंड से कोई बेक्तेगर भीना मास्क लगाए अगर मिलता है तो हम उसको मास्क लगाने के लिए प्रिडित करने का प्रयास करते हैं। और प्रतिकात्म कुरूप से कुछ लोगों को मास्क घेट भी करते हैं। ताकि एक मैसेज स्प्रेड हो कि मास्क लगा के सुरक्षित रहने की जरूरत है